Good evening everyone, welcome to civil services study. देखिए आज है एक जनवरी 2023 और सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। वीडियो थोड़ा डिले है, मॉर्निंग की जगह इवनिंग में आ रही है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यूपीपीएससी की डेली प्रैक्टिस सीरीज चल रही है और Playlist इसकी बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर वन सिक्सटी वन या जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। तो प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर ही। तो पहला प्रश्न है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन है, बताना कि इनमें से कौन सा सही होगा। देखिए, यह प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 के तहत गठित एक संवैधानिक निकाय है और यह जो आयोग है एक अर्ध न्यायिक निकाय है जो वैधानिक अधिकारियों को राय देता है और प्रतिस्पर्धा अधिनियम को लागू करता है। बताइए कौन सा करेक्ट है इसमें, क्योंकि सही उत्तर का चुनाव करना है इसमें। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग पहला सही है और दूसरा वाला भी सही है, दोनों के दोनों सही हैं, सी है इसका आंसर। तो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी CCI, competition commission of India मार्च 2009 में गठित एक संवैधानिक निकाय है और यह प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 के तहत स्थापित किया गया है, जो राघवन समिति की सिफारिशों के बाद एकाधिकार और प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर के स्थान पर अस्तित्व में आया। तो पहला वाला करेक्ट है। तो यह जो आयोग एक अर्धन्यायिक निकाय है जो वैधानिक अधिकारियों को राय देता है और अन्य मामलों को भी निपटाता है, तो दूसरा वाला भी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हो गया। और यह प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 को लागू करने के लिए जिम्मेदार है। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं यूपीपीसीएस की। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम अनुसूचित जनजातियों यानी एसटी के अधिकारों को मान्यता देता है, सशक्त करता है और लागू करता है? इनमें से कौन सा अधिनियम? और एक से अधिक उत्तर हो सकता है क्योंकि कूट वाला प्रश्न है ये। नागरिक अधिकार अधिनियम 1955 का संरक्षण, अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989, पंचायत अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे के प्रावधान जो संबंधित है अनुसूचित अनुसूचित क्षेत्रों के विस्तार तक, और अनुसूचित जनजाति और अन्य पारंपरिक वन निवासी अधिनियम 2006। बताइए कौन सा अधिनियम इनमें से कौन से अधिनियम है जो अनुसूचित जनजातियों के अधिकारों को मान्यता देते, सशक्त करते और लागू करते? पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, ये सारे के सारे ही हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, one two three four. तो नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 जनजातीय समूहों में अस्पृश्यता के प्रचार और अभ्यास के विरुद्ध जो है सुरक्षा प्रदान करता है, पहला करेक्ट हो गया। अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 आदिवासी समुदायों में जातिगत भेदभाव प्रथाओं का मुकाबला करता है, तो दूसरा वाला करेक्ट हो गया। पंचायत अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे के प्रावधान ग्राम पंचायत स्तर पर राजनीतिक स्वायत्तता के माध्यम से जनजातीय समुदाय को सशक्त बनाते हैं, तो तीसरा वाला करेक्ट हो गया। और चौथा वाला भी करेक्ट हो गया, क्योंकि अनुसूचित जनजाति और अन्य पारंपरिक वनवासी अधिनियम 2006 लघु वन उपज पर स्थानीय लोगों और जनजातीय लोगों के अधिकारों को मान्यता देता है, तो सारे हो गए। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? यह है सूची एक, सूची दो। सूची एक में पनबिजली परियोजना और शामिल देश जो उसमें शामिल होंगे। पहली है दोरजुलिंग परियोजना भारत और नेपाल के बीच है, सेती परियोजना भारत नेपाल के बीच, महाकाली परियोजना भारत नेपाल और खोलुंगचू परियोजना भारत भूटान। ये तो तीनों कॉमन है, तो क्या ये गलत है क्या? नहीं, ये सही है। ठीक है, खोलुंगचू परियोजना भारत नेपाल सही है, महाकाली परियोजना भारत, खोलुंगचू परियोजना भारत भूटान सही है और महाकाली परियोजना भारत नेपाल सही है, सेती परियोजना भी भारत नेपाल सही है, लेकिन दोरजुलिंग परियोजना जो है वो भारत और नेपाल के बीच नहीं है, वो है बांग्लादेश, भूटान और भारत के बीच, तो पहला वाला गलत है। देखिए, भारत में दोरजुलिंग जल विद्युत परियोजना बांग्लादेश, भारत और भूटान का संयुक्त सहयोग है। ठीक है, तो पहला वाला गलत है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, बाकी दूसरा, तीसरा और चौथा जो है वो सही सम्मिलित है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो हाल ही में सुर्खियों में रहा, किस राज्य में है मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट? देखिए, हाल ही में भारतीय प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया इसका। मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है गोवा में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तो हाल ही में गोवा में मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन जो है भारतीय प्रधानमंत्री ने किया और इस एयरपोर्ट का जो नाम है वो एयरपोर्ट, इस एयरपोर्ट का नाम एयरपोर्ट गोवा के भूतपूर्व मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के नाम पर रखा गया है। ठीक है, यह जो एयरपोर्ट है वो गोवा की राजधानी पणजी से लगभग 35 किलोमीटर दूर है और गोवा भारत का एक प्रमुख टूरिज्म डेस्टिनेशन है और यह एयरपोर्ट जो है सालाना 44 लाख लोगों को समायोजित करने की क्षमता रखता है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। एक टैक्स है विंडफॉल टैक्स, इसके संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है इन दो में से? विंडफॉल टैक्स ऐसी कंपनियों या इंडस्ट्री पर लगाया जाता है जिन्हें किसी खास तरह परिस्थितियों में तत्काल काफ़ी लाभ होता है और हाल ही में विरोध के चलते सरकार ने इसे समाप्त कर दिया विंडफॉल टैक्स को।
देखिए, समाप्त नहीं किया है बल्कि इसको कम कर दिया है, ठीक है। पहला वाला करेक्ट है, दूसरा वाला जो है वो गलत है, ठीक है। इसकी दरों में कटौती की है। तो केंद्र सरकार यानी सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक दिसंबर से घरेलू स्तर पर उत्पादित कच्चे तेल यानी क्रूड ऑयल और डीजल के एक्सपोर्ट पर से विंडफॉल टैक्स को घटाने का ऐलान किया है, ठीक है। घटाने का ऐलान किया, हटाने का नहीं। यह फ़ायदा सिर्फ देश में निकाले गए तेल और डीजल के लिए है और एक्सपर्ट का मानना है कि सरकार के इस कदम से पेट्रोल डीजल के रेट घटने की उम्मीद जो है बढ़ गई है। और आपको बता दें कि विंडफॉल टैक्स ऐसी कंपनियों या इंडस्ट्री पर लगाया जाता है जिन्हें किसी खास तरह की परिस्थितियों में तत्काल काफ़ी लाभ होता है। उदाहरण के तौर पर भारत की जो तेल कंपनियां हैं वो। देखिए बात क्या है, बात है ऐसी कि यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल यानी क्रूड ऑयल की कीमतों में जो है काफ़ी उछाल आ गया था, उछाल आ गया था। इससे तेल कंपनियों को काफ़ी फ़ायदा मिला, इसलिए उन पर विंडफॉल टैक्स लगाया गया था। भारत ही नहीं, इटली और यूक्रेन ने भी अपनी एनर्जी कंपनियों पर इस तरह का टैक्स लगाया। भारत सरकार ने अभी इसे समाप्त नहीं किया है, बस इसे कम किया है, इसलिए गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। हाल ही में निम्नलिखित में से किस या किन हिमालयी पौधों को आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल किया गया है? ये तीन पौधे हैं, कौन-कौन से इसमें आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल किए गए हैं? सही उत्तर का चुनाव कीजिए इनमें से, बताइए। मेजोट्रोपिस पैलेट और फ्रिटिलारिया सिरोसा और तीसरा है डैक्टाइलोराइजा हटागिरिया। ये तीनों पौधे हैं जिनको हाल ही में आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल किया गया है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा option number D, one two three. तो हाल ही में हिमालय क्षेत्र के तीन औषधीय प्रजाति पौधों को मूल्यांकन के बाद संकटग्रस्त प्रजातियों की आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल किया गया है। ये तीन पौधे इनके नाम हैं मेजोट्रोपिस पैलेट, फ्रिटिलारिया सिरोसा और डैक्टाइलोराइजा हटागिरिया। इन तीन पौधों का जीवन जो है संकटग्रस्त की श्रेणी में आ गया है, यानी इंडेंजर्ड हैं ये। ये तीनों पौधे ही औषधि गुणों से भरपूर हैं, जो इन जातियों के अवैध व्यापार, वन अग्नि मतलब वन में लगने वाली आग और वनोन्मूलन के कारण विलुप्त होते जा रहे हैं। बात करें आईयूसीएन की, जिसका फुल फॉर्म होता है International Union for Conservation of Nature, एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो संकटग्रस्त और विलुप्त होती पौधों और जंतुओं, ठीक है, दोनों आते हैं इसमें, ऐसा नहीं है कि केवल जंतु, पौधे और जंतु दोनों की जातियों को संरक्षित करने का कार्य करता है ये। और यह संगठन रेड डेटा बुक जारी करता है जिसमें सभी संकटग्रस्त और विलुप्त प्राय जातियों को शामिल किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आज हाल ही में जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 रिपोर्ट जो है जारी की गई, इसके बारे में कुछ कथन है और कौन सा और में सही होगा आपको बताना है। तीन तीन है यहाँ पर। देखिए, भारत आठवें स्थान पर, यूनाइटेड किंगडम ग्यारहवें स्थान पर, जर्मनी सोलहवें स्थान पर। ठीक है, केवल तीन देश, केवल तीन जी ट्वेंटी देश जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में उच्च प्रदर्शन करने वालों में शामिल हैं और सभी सूचकांक श्रेणियों में कोई भी देश ऐसा नहीं निकला, यह इतना मजबूत नहीं था जो समग्र रूप से बहुत उच्च रेटिंग हासिल कर सके। अतः तीर्थ जो शीर्ष तीन स्थान हैं, यानी पहला, दूसरा, तीसरा, वो खाली हैं क्योंकि वो दर्जे तक कोई पहुंच ही नहीं पाया। और जी ट्वेंटी देशों में भारत की रैंक जो है सबसे अच्छी है, सबसे अच्छी है, सबसे ख़राब है, ये स्टेटमेंट लग रहा गलत है लेकिन सही है, सबसे अच्छी रैंक है भारत की। और बिल्कुल शुरू के तीन स्थान खाली हैं क्योंकि उन मानदंडों को कोई देश पूरा ही नहीं कर पाया। आठवां स्थान बिल्कुल भारत का, यूनाइटेड किंगडम का ग्यारहवां और जर्मनी का सोलहवां। पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, तो तीनों के तीनों करेक्ट हो गए। डी है इसका आंसर, वन टू थ्री। देखिए, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 रिपोर्ट हाल ही में जारी की गई और भारत ने सूचकांक में आठ स्थान हासिल किया, आठवां स्थान हासिल किया, जो पिछले संस्करण से दो स्थान ऊपर है। भारत आठवें स्थान पर, यूनाइटेड किंगडम ग्यारहवें स्थान पर, जर्मनी सोलहवें स्थान पर है और केवल तीन देश सीसीपीआई यानी जलवायु परिवर्तन परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में उच्च प्रदर्शन करने वाले देशों में शामिल है जी ट्वेंटी में। तो करेक्ट हो गया, पहला करेक्ट हो गया, दूसरा भी करेक्ट है क्योंकि देखिए सभी सूचकांक श्रेणियों में कोई भी देश इतना मजबूत नहीं था कि समग्र रूप से बहुत उच्च रेटिंग हासिल कर सके, इसलिए शुरू के जो तीन स्थान है, पहला, दूसरा, तीसरा, वो खाली है। तो करेक्ट है दूसरा, तीसरा भी करेक्ट है क्योंकि जी ट्वेंटी देशों में भारत की जो रैंक है वो सबसे अच्छी है, आठवीं। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। भारत के विदेश व्यापार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है, भारत का व्यापारिक निर्यात इसके व्यापारिक आयात से कम है और भारत का सेवा निर्यात इसके सेवा आयात से अधिक है। ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं स्टेट पीसीएस में, खासकर यूपीएस, यूपीपीएससी में, और यूपीएससी भी करती है। फिलहाल ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं, ठीक है, सी है इसका आंसर। तो भारत का जो व्यापारिक निर्यात है इसके व्यापारिक आयात से कम है, तो पहला वाला करेक्ट है। और भारत का सेवा निर्यात इसके सेवा आयात से अधिक है, तो इसका मतलब है कि भारत के पास नेट सर्विस सरप्लस है, तो दूसरा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। भारत में औद्योगिक नीतियों के संबंध में, औद्योगिक नीतियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। तीन यहाँ कथन है, कौन सा इसमें सही होगा वो बताना है। देखिए, स्वतंत्र भारत की पहली औद्योगिक नीति वर्ष 1948 में तैयार की गई थी और अंतिम औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की औद्योगिक नीति थी जिसने भारत में एलपीजी सुधारों के द्वार खोले। ठीक है, एलपीजी मतलब लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। और दूसरा स्टेटमेंट है, भारत ने औद्योगिक नीति, भारत में औद्योगिक नीतियों ने 1956 में मुख्य रूप से पूंजीवादी पैटर्न से उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद के समाजवादी पैटर्न में बदलाव किया। देखिए पहला करेक्ट है और तीसरा भी करेक्ट है और दूसरा भी करेक्ट हो जाता है, लेकिन उल्टा पुल्टा लिख रखा है, ठीक है। भारत में औद्योगिक नीतियों ने 1956 में मुख्य रूप से समाजवादी पैटर्न से उन्नीस सौ इक्यानवे में पूंजीवादी पैटर्न में बदलाव किया, ना कि पूंजीवादी से समाजवादी में, ठीक है। तो पढ़ते हुए नहीं चले जाना, स्टेटमेंट को ठहरना भी है। गलत है दूसरा स्टेटमेंट, तो सही बताना अपने को। तो दो जहाँ जहाँ उसको हटा दीजिए, केवल एक और तीन इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो भारत की पहली औद्योगिक नीति 1948 में भारत के उद्योग मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा प्रस्तुत की गई थी, करेक्ट है पहला। और इनकरेक्ट है दूसरा, क्योंकि भारत में औद्योगिक नीतियों ने 1956 में मुख्य रूप से समाजवादी पैटर्न से उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से पूंजीवादी पैटर्न में बदलाव किया, ठीक है। तीसरा वाला करेक्ट है बाकी, क्योंकि अंतिम औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की औद्योगिक नीति थी जिसने भारत में एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, हिंदी में उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण सुधारों के द्वार खोले। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है? देखिए एग्जामिनेशन हॉल में जो प्रश्न पत्र मिलेगा वो यहाँ बोल्ड नहीं होगा, ठीक है। जैसे यहाँ डार्क है तो एक तो बड़ा चैलेंज यही है प्रश्न पत्र को अच्छे से पढ़ना, ठीक है, और वो बेनिफिट भी है उससे, क्योंकि अच्छे से पढ़ने पर भी क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन, ठीक है, वहीं तय हो जाती है, क्योंकि इसकी वजह से पूरा आंसर कट जाएगा ये कि असत्य पूछा है सत्य पूछा है। तो पहला स्टेटमेंट है, यह क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा जारी किया जाता है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, और इस इंडेक्स के प्रथम तीन स्थान पर दक्षिण एशियाई देशों का कब्जा है और भारत की इसमें आठवीं रैंक है। और अभी ऊपर देखा था ये, ठीक है। तो एक ये भी तरीका है प्रश्न को पूछने का। शुरू के तीन स्थान तो खाली हैं, दक्षिण एशियाई देशों का कब्जा कहाँ से हुआ, ये तो गलत है। और यह क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा जारी किया था, ये भी गलत है। हाँ, भारत की आठवीं रैंक है, तीसरा वाला सही है। तो पूछा क्या है, अब असत्य पूछा है, असत्य के हिसाब से आंसर कर दिया तो तीन हो जाएगा, लेकिन असत्य पूछा है तो पहला और दूसरा असत्य है, तो ए है इसका आंसर। तो देखिए वर्ष 2005 से जर्मन वॉच और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क साथ मिलकर जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी सीसीपीआई सालाना प्रकाशित करते हैं, तो पहला वाला गलत है।
और सीसीपीआई अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति में पारदर्शिता बढ़ाने का उपकरण है। इसका उद्देश्य है जलवायु, अंतर्राष्ट्रीय जलवायु राजनीति में पारदर्शिता और अलग-अलग देशों के जलवायु संरक्षण प्रयासों और प्रगति की तुलना करना। और इस बार तिरसठ देशों की सूची में भारत पिछले वर्ष की तुलना में दो रैंक बढ़कर आठवें स्थान पर पहुंच गया है। तो पहला दूसरा है इनकरेक्ट और तीसरा है करेक्ट। देखिए पिछले वर्ष भारत दसवें स्थान पर था, इस बार आठवें स्थान पर है। और इस रिपोर्ट में पहले तीन स्थान जो हैं वो खाली रखे गए हैं, क्योंकि किसी भी देश ने सूचकांक की सभी श्रेणियों में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है, इसलिए उन्हें सबसे अच्छी रैंकिंग नहीं दी जा सकती। तो सीसीपीआई 2023 में शुरू के तीन स्थान खाली, भारत का आठवां स्थान, ठीक है। और कौन प्रकाशित करता है इसको? जर्मन वॉच और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क एक साथ मिलकर, ना कि ना कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी। तो इसकी वजह से गलत हो गया है, यहाँ सही था यहाँ गलत है, तो कटेगा तो पूरा। शुरू के तीन स्थान खाली और भारत की आठवीं रैंक। असत्य पूछा है, पहला दूसरा असत्य, तो ए आंसर है। तो दस प्रश्न ऐड किए गए थे, इन सभी की आप पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हो। पीडीएफ मिलेगी आपको पेड टेलीग्राम ग्रुप में ही, ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। बाकी हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा, ठीक है। धन्यवाद।